Permutation and combination पर हम पहले दो क्लास ले चुके हैं, उन्हीं क्लास को आगे कंटिन्यू करते हैं हम कुछ और क्वेश्चंस के साथ इस वीडियो में। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel Yogesh Tomar maths पर। जैसा कि हमने पिछली वीडियोस में Permutation and Combination के बहुत सारे क्वेश्चंस सॉल्व किए हैं, साथ के साथ Permutation का बेसिक पढ़ा हमने, Combination का बेसिक पढ़ा हमने, संभावनाएं सोचना सीखा, ठीक है, संभावनाओं को सॉल्व करना सीखा हमने, चुनना सीखा हमने, डेकोरेट करना सीखा कि कहाँ चुनना है, कहाँ हमें सजाना है, कहाँ अरेंज करना है, ठीक है। तो ये सारी बातें हमने पिछली वीडियोस में सीख ली हैं। अगर आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो पहले जाओ आप पिछली वीडियोस देखो, जिससे आपको सारी बातें, छोटे-छोटे क्वेश्चंस, बेसिक्स सब समझ में अच्छे से आए। तो आज की इस वीडियो में हम शुरुआत करते हैं फिर से एक बेहतर से क्वेश्चन के साथ, ठीक है। तो हमारे पास क्वेश्चन क्या है कि 10 व्यक्तियों में से 5 सदस्य की एक समिति का गठन कितने प्रकार से किया जा सकता है, ठीक है, जबकि दो विशेष व्यक्ति अवश्य शामिल हों। अब मुझे एक बात बताओ, मेरे पास टोटल मेंबर्स कितने हैं भाई? 10 हैं, ठीक है। टोटल मेंबर्स मेरे पास 10 हैं, ठीक है जी। तो ये हो गए 10 मेंबर्स। अब उसने बोला भाई कि मुझे 5 मेंबर्स की एक समिति बनानी है, ठीक है। अब यहाँ 5 मेंबर्स की एक समिति बनानी है, लेकिन उसने एक कंडीशन दे दी है कि भाई दो विशेष व्यक्ति अवश्य शामिल हों, दो विशेष व्यक्ति अवश्य शामिल हों। मैं आपको बता चुका हूं पिछली वीडियोस में सारी बातें, थोड़ा सा यहीं पर समझने की कोशिश कीजिएगा कि अगर 10 में से 5 अगर उसको चूज करने होते बिना कंडीशन के तो आपका आंसर क्या होता? टेन सी फाइव होता। आपका आंसर क्या होता? टेन सी फाइव होता। अगर उसको 10 व्यक्तियों में से 5 व्यक्ति चूज करने होते जिसमें कोई भी दिमाग नहीं लगाना होता, कोई भी कंडीशन नहीं होती, तो भैया आप सीधा सीधा लिखते कि 10 व्यक्तियों में से 5 व्यक्तियां मुझे चुनने हैं, और चुनने के लिए हम क्या लगाते हैं? Combination लगाते हैं। क्या लगाते हैं? Combination लगाते हैं। वहीं पर अगर इसको अरेंज करने का होता तो वहां हम Permutation लगाते। तो यहां पर हमें भाई डायरेक्ट आंसर मिल जाता टेन सी फाइव। लेकिन उसने कंडीशन डाल, डाल दी भाई कि दो विशेष व्यक्ति अवश्य शामिल हों, मतलब दो व्यक्तियों का तो मुझे चुनाव करना ही नहीं है। अरे हाँ या ना भाई, दो व्यक्तियों का तो मुझे चुनाव करना ही नहीं है, क्योंकि दो व्यक्ति जो स्पेशल दो पर्सन हैं उन 10 में से, वो तो हवे-, हर बार कमेटी के अंदर होंगे भाई। उन 5 सदस्यों में 2 सदस्य तो हर बार पहले से ही मौजूद होंगे, उनका तो चुनाव करना ही नहीं है। तो सही मायने में दो व्यस-, विशेष व्यक्ति अगर होंगे, ठीक है, अगर दो विशेष व्यक्ति हर बार होंगे तो सिंपल सी बात है कि मेरे पास जो चुनाव करने के लिए व्यक्ति बचे होंगे वो 8 बचे होंगे।
ठीक है। आठ व्यक्तियों में से मुझे चुनाव करना होगा, क्योंकि दस व्यक्तियों में से दो व्यक्ति तो भैया आप कोई सी भी किसी को भी लेके बनाओगे, लेकिन वो दो व्यक्ति हमेशा पहुंच जाएंगे, तो आपको दो व्यक्तियों का चुनाव करना ही नहीं है। तो चुनाव कितनों का करना है? चुनाव करना है आपको पांच व्यक्तियों की जगह पर दो विशेष व्यक्ति ऐड हमेशा होंगे, तो सही मायने में कितने व्यक्तियों का चुनाव करना है? तीन व्यक्तियों का। और तीन व्यक्तियों का चुनाव दस व्यक्तियों में से नहीं होगा, कितने में से होगा? आठ में से होगा, क्योंकि दो व्यक्ति तो आपके हमेशा ऑलरेडी वहीं पर रहेंगे ही रहेंगे, क्योंकि वो हर बार शामिल होंगे। तो आठ व्यक्तियों में से तीन व्यक्तियों का चुनाव कर लीजिए, कॉम्बिनेशन लगा दीजिए भैया। तो आठ में से तीन व्यक्तियों का चुनाव करोगे आप यहाँ पर, तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा भाई? तो आप इसको ओपन कर दो। ओपन करने का तरीका मैंने बताया था कि एट को थ्री टाइम्स ओपन कर दो, तो eight into seven into six, और यहाँ factorial थ्री को भी, आर का वैल्यू इसको भी ओपन कर दो, तो three into two into one, ठीक है, factorial थ्री इसको सॉल्व कर दो। बाकी फॉर्मूले से बचने का मैंने ये तरीका बताया था आप लोगों को। थ्री टू जा सिक्स, सिक्स से सिक्स कैंसिल आउट हो गया भाई, एट सेवन जा कितने हो गए भाई, फिफ्टी सिक्स हो गए, तो छप्पन इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। कितना हो गया? छप्पन हो गया। क्लियर है? आसान सवाल तो देखो देखने में जितने डरावने सवाल होते हैं ये सॉल्व करने में उतने ही आसान होते हैं, बस शर्त है कि आप सही तरीके से सोच पाओ। जितना अच्छा सोच पाओगे, क्योंकि दस व्यक्तियों में से मुझे पांच व्यक्तियों का चुनाव करना था तो मैं देन सी फाइव आंसर दे देता, लेकिन उसने दो विशेष व्यक्ति अवश्य शामिल करवा दिए, मतलब कहने का यह है कि वो शामिल होने ही होने, तो उनका तो चुनाव करना ही नहीं है। तो दस नहीं है मेरे पास, आठ व्यक्ति हैं, और चुनाव करना पांच का नहीं है मुझे, सही मायने में तीन का चुनाव करना है, क्योंकि दो तो ऑलरेडी मौजूद होंगे ही होंगे। क्लियर है? तो एट सी थ्री लगा दिया, उसके बाद सॉल्व कर लिया, आंसर निकल कर आ गया फिफ्टी सिक्स। तो इतना आसान था आपका ये क्वेश्चन, उम्मीद है कि ये समझ में आया होगा, मैं आपको अच्छे से समझा पाया हूंगा। ठीक है, अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ग्यारह खिलाड़ियों की एक टीम में से एक कप्तान और एक उपकप्तान के चुनने के कुल कितने तरीके होंगे? अब इस बात को समझिएगा, ग्यारह खिलाड़ी हैं, उनमें से एक कैप्टन चूज करना है मुझे, ठीक है, और एक भैया वाइस कैप्टन चूज करना है, ठीक है, ये दोनों चूज करने हैं मुझे। तो एक कप्तान चूज करना है और एक उप कप्तान चूज करना है। कैसे चुनूंगा भाई? पहले मैं कप्तान चुनने जाऊंगा या उप कप्तान चुनने जाऊंगा? तो भाई यहां से चलते हैं ना हम, कप्तान, ठीक है, और एक कप्तान और एक उप कप्तान है। एक्चुअल में यहाँ पर उप कप्तान है, ठीक है, क्या है? उप कप्तान एंड अ वाइस कैप्टन, ठीक है, ये है सीन। तो बड़े भैया यहाँ पर उप कप्तान चुनना है मुझे या कप्तान चुनना है, पहले ये कैसे पता करूं? तो यहाँ लिख रहा है उसके हिसाब से देखो, क्योंकि पहले हम कैप्टन का चुनाव करेंगे उसके बाद ही तो हम वाइस कैप्टन का चुनाव करेंगे। क्लियर है? तो मैं ग्यारह व्यक्तियों में से मुझे एक व्यक्ति चुनना होगा जो क्या होगा? कैप्टन होगा, ठीक है, ये हो गया कैप्टन, ये कैप्टन का चुनाव हो गया भाई, ठीक है। अब उसके बाद क्या सीन रहेगा? उसके बाद सीन रहेगा वाइस कैप्टन के लिए, उप कप्तान के लिए। अब उप कप्तान का चुनाव कैसे करोगे भाई? तो अब आपके पास क्या ग्यारह व्यक्ति बचे होंगे?
मेरे हिसाब से ग्यारह व्यक्ति नहीं बचे होंगे, क्योंकि ग्यारह की टीम थी, आपको दो लोग चुनने, तो इलेवन सी टू नहीं होगा आंसर इसका, क्योंकि अगर वो दो लोग दो लोग निष्पक्ष निस्वभाव से चुने जाते तो आप डायरेक्ट इलेवन सी टू आंसर बोल सकते थे, लेकिन उन दोनों की अपनी अलग अलग विशेषता है। उसका पद कैप्टन का है, उसका पद वाइस कैप्टन का है, ठीक है। तो एक कप्तान है और एक उप कप्तान है, तो कप्तान ग्यारह व्यक्तियों में से चुना जाएगा, मतलब कप्तान तो एक ही होगा। तो ग्यारह सी वन ये तो हो गया कप्तान का चुनाव, ठीक है। अब कप्तान चुनने के बाद उप कप्तान चुना जाएगा, तो कप्तान चुन लिया गया है। अब मेरे पास लोग कितने बचे, दस बचे। अब दस व्यक्तियों में से मुझे किसका चुनाव करना है, उप कप्तान का। तो भाई वाइस कैप्टन के लिए मुझे जो चुनाव करना होगा वो दस में से किसका करना होगा, एक व्यक्ति का। दस में से कोई एक ही तो वाइस कैप्टन बनेगा, और यहां ग्यारह में से कोई एक कैप्टन बनेगा। एक कैप्टन बन गया, वो वाइस कैप्टन तो नहीं बन सकता। अब जब वो वाइस कैप्टन नहीं बन सकता तो फिर चुनाव कितनों में से किया जाएगा, दस लोगों में से किया जाएगा, और कितने व्यक्तियों का किया जाएगा, तो एक व्यक्ति का किया जाएगा। क्लियर है? तो भाई यहाँ टेन सी वन हो गया। अब बात आती है यहाँ प्लस लगाऊं या इन टू लगाऊं। तो भैया देखो ये कप्तान का चुनाव हो गया और ये उप कप्तान का चुनाव हो गया, और जब भी और वाली कंडीशन आती है तो क्या होता है भाई, इन टू। इंग्लिश वाला और नहीं, हिंदी वाला और, मतलब इंग्लिश में एंड, तो एंड आएगा तो भैया इन टू होगा ही होगा। क्लियर है? अब इसको सॉल्व कर लो। इलेवन सी वन, तो ग्यारह को एक बार ही ओपन करना है, ग्यारह ही आएगा। और यहां से टेन सी वन, टेन को भी एक ही बार ही ओपन करना है तो टेन आएगा। तो इलेवन इंटू टेन कितना हो जाएगा भाई, हंड्रेड एंड टेन हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्लियर है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, हंड्रेड एंड टेन। दोबारा से समझ लो, कप्तान का चुनाव ग्यारह खिलाड़ियों में से कोई भी बन सकता है, ठीक है। कप्तान चुन गया, अब वो वाइस कप्तान नहीं बनेगा ना, वो वाइस कप्तान के चुनाव में भाग लेगा। तो भैया अब मेरे पास लोग कितने बचे, दस बचे। दस में से मुझे किसका चुनाव करना है, एक कप्तान का चुनाव कर, उप कप्तान का चुनाव करना है, और वो कर लूंगा मैं। क्लियर है? तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलो भाई अगला क्वेश्चन क्या है आपका, ग्यारह खिलाड़ियों में से एक कप्तान और एक उप कप्तान चुनने के कुल कितने तरीके हो सकते हैं जबकि दो व्यक्ति इनके योग्य नहीं हैं। अब देखो उधर यहां पर बात आती है भाई, in how many total ways can there be a captain and a vice captain out of eleven players while two persons are not eligible. ठीक है, तो दो पर्सन जो हैं वो एलिजिबल है ही नहीं। अब वो एलिजिबल नहीं है तो सिंपल सा फंडा है भाई कि ग्यारह तो थे, ग्यारह में से दो एलिजिबल नहीं है, टू आर नॉट एलिजिबल. ठीक है, तो यहां पर ये एलिजिबल नहीं है, तो भाई मैं इनका तो चुनाव करूंगा ही नहीं, इनका तो भाई इनकी तरफ तो मैं देखूंगा भी नहीं, क्योंकि इन ये योग्य ही नहीं है। तो वही सिंपल सी बात है भाई, चुना कौन जाता है, जो योग्य होता है। अब जो योग्य होगा, जिसने मेहनत की होगी, जिसने अपने गेम को निखारा होगा, जिसने अपने आप, वही चीज मैं आपसे बोलना चाहता हूं कि अगर आप मेहनत करोगे, आप अपने आप को निखारोगे, आप अपने आप को maths में अच्छा बनाओगे, जीएस में अच्छा बनाओगे, रीजनिंग में अच्छा बनाओगे, इंग्लिश या हिंदी में अच्छा बनाओगे, जब ओवरऑल आप पूरे सिलेबस में अच्छे हो जाओगे, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो उस एग्जाम को आप भैया अपने आप एग्जामिनर आपको चुन लेगा।
क्योंकि जब आप योग्य हो जाएंगे तो जरूर चुने जाओगे। क्लियर है? तो मेहनत करो, अपने आप को बेहतर बनाओ, जिससे क्या कहते हैं आपका सिलेक्शन हो सके। तो भाई दो तो नॉट एलिजिबल हो गए, तो उनको तो चूज करना ही नहीं है। तो अब मेरे पास चूज करने के लिए लोग कितने बचे टोटल? तो नौ बचे। कितने बचे? नौ बचे। अब नौ में से मुझे चुनाव करना है एक कप्तान का और एक उप कप्तान का। करने का तरीका वही रहेगा कि नौ में से मैं पहले किसको चुनूंगा भाई? कप्तान को चुनूंगा। ठीक है, ये मैंने पहले कप्तान चुन लिया, तो नौ लोगों में से एक का चुनाव करके मैं कप्तान बनाऊंगा। अब लोग कितने बचे? आठ। कितने लोग बचे? आठ। सेम पिछले क्वेश्चन की तरह। ठीक है, ये टू नॉट एलिजिबल, इससे तो बस इतना हो गया कि ग्यारह में से चुनाव नहीं होगा। अब चुनाव जो होगा वो कितने लोगों में से होगा? नौ लोगों में से होगा। ठीक है, क्योंकि दो तो योग्य है ही नहीं, तो वो चुनाव में भाग लेंगे ही नहीं। ठीक, तो अब यहाँ चुनने के लिए मेरी नजर कितने लोगों पर जाएगी? नौ पर जाएगी। और नौ में से सबसे पहले मैं क्या चुनूंगा? कप्तान चुनूंगा, एक व्यक्ति। अब मेरे पास लोग कितने बचे होंगे? कप्तान भी चुन लिया मैंने, तो अब मेरे पास लोग बचे आठ। अब आठ में से मैं एक कप्तान चुनूंगा और इंटू का साइन लगा दीजिएगा। ठीक है, तो भैया ये चुनाव हो चुका है। यहां से सॉल्व होके क्या आएगा? नाइन सी वन का वैल्यू नाइन आएगा। एक बार ही ओपन करोगे नाइन को, एट सी वन से एट आएगा, तो नाइन इंटू एट कितना हो जाएगा भाई? सेवेंटी टू हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्लियर है? तो क्या हो जाएगा? सेवेंटी टू हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अब यहां पर यह समझ में आ गया होगा, अगर ये समझ में आ गया है तो चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। ठीक है, उम्मीद है कि ये अच्छा लगा होगा, मेरे को भी अच्छा लगा ये क्वेश्चन। ऐसे कुछ है नहीं इसमें ज्यादा कुछ। अब देखो इधर, यहाँ पंद्रह खिलाड़ियों में से ग्यारह खिलाड़ियों के चयन के कितने तरीके हो सकते हैं, जबकि तीन विशेष खिलाड़ी टीम में सदैव हों। अब मुझे पंद्रह खिलाड़ियों में से ग्यारह खिलाड़ियों का चयन करना है। अब मुझे एक बात बताओ, अगर पंद्रह में से ग्यारह का चयन करना होता तो मैं आंसर क्या देता? फिफ्टीन सी इलेवन देता या नहीं देता? भाई पंद्रह में से ग्यारह चुनने हैं तो सीधा सीधा आंसर हो जाता पंद्रह सी इलेवन। क्लियर है? अब उसके बाद क्या करना है भाई? कुछ नहीं करना, आपको बड़े तमीज के साथ उसने एक कंडीशन बढ़ा दी है कि तीन विशेष खिलाड़ी टीम में सदैव शामिल हों। अब ये तीन विशेष खिलाड़ी मान लीजिए कि आज से मैं दस साल पहले की बात करूं तो सचिन हुआ भाई, ठीक है, जहीर खान हुए, ये टीम में रहते ही रहते थे। आज की टाइम पे कौन चल रहा है भाई? विराट कोहली चल रहा है, ठीक है, विराट हुआ, रोहित शर्मा हुआ, ठीक है, और आपका बुमराह हुआ। अगर ये हैं सही तो भैया ये तीनों का चयन तो होना ही होना है। इनके चयन पर तो चयनकर्ता को भी शक नहीं होगा भाई, क्योंकि विराट कैसे भी सही फॉर्म में है, नहीं भी हो तो भी लेना है, रोहित शर्मा फिर भी लेने हैं, बुमराह तो भी लेने हैं भाई, तो इन सबको लेना ही लेना है। तो ये तीन विशेष खिलाड़ी आपके टीम में रहेंगे ही रहेंगे। चलो भाई, अब ये तीन विशेष खिलाड़ी टीम में रहेंगे ही रहेंगे, तो सही मायने में चुनाव के लिए आपके पास लोग कितने बचे? बारह।
और तीन खिलाड़ी टीम में आ चुके हैं ग्यारह में से, मुझे ग्यारह की टीम बनानी है ना, तो ग्यारह में से तीन खिलाड़ी आपके टीम में आ चुके हैं। तो अब मुझे बताओ कितने बचे होंगे? आठ बचे होंगे। ग्यारह में से तीन आ चुके हैं तो आठ लोग मुझे और चुनने हैं। टोटल मेरे पास कितने थे? पंद्रह। पंद्रह में से तीन मैं चुन चुका हूं, तो चुनने के लिए कितने बचे? बारह। बारह में से कितने चुनने मुझे? आठ। तो आंसर कितना हो जाएगा भाई? ट्वेल्व सी एट हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ट्वेल्व सी एट इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। कुछ नहीं होता इन क्वेश्चंस में भैया, बहुत आसान होते हैं। क्लियर है? चलो तो अगला क्वेश्चन देखते हैं अब। अब देखिए हमारे सामने अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई कि आर पत्रों को एन पत्र पेटी में डालने के कुल तरीकों की संख्या ज्ञात करें। Find the total number of ways of putting R letters in N letter boxes. ठीक है भाई, मुझे एक बात बताओ कि मेरे पास आर हैं लेटर, ठीक है, और मेरे पास एन है लेटर बॉक्स, ठीक है भाई। अब एक बात बोलो कि मैं पहले लेटर को डालने जाता हूं तो मेरे को कितने लेटर बॉक्स दिखाई देंगे भाई? तो मेरे को एन लेटर बॉक्स दिखाई देंगे। अरे हाँ या ना भाई, मैं पहले लेटर को डालने जाता हूं तो मेरे को एन लेटर बॉक्स दिखाई देंगे, और मैं पहले लेटर को डालने के लिए मेरे पास कितने ऑप्शंस हैं? तो एन ऑप्शन है भाई। मैं एन लेटर बॉक्स में से किसी में भी डाल सकता हूं, किसी में भी डालकर आ सकता हूं पहले लेटर को, ठीक है। तो मैं डालने गया, किसी में भी डालने गया, दूसरे लेटर को लेके जाता हूं तो भी मैं किसी भी लेटर बॉक्स में डाल सकता हूं, तो भाई मैंने फिर उसके लिए भी एन मेरे पास क्या है, ऑप्शंस हैं। तीसरे लेटर को डालने के लिए मेरे पास टोटल ऑप्शंस फिर से कितने होंगे? तो फिर से एन ही होंगे। चौथे लेटर बॉक्स को डालने के लिए फिर से कितने होंगे भैया? तो फिर से एन ही होंगे। और कितनी बार एन होगा भैया? क्योंकि मेरे पास आर टाइम्स लेटर हैं, मतलब आर लेटर हैं, तो आर बार मैं डालने जा सकता हूं। कितनी बार डालने जा सकता हूं मैं? आर बार। और हर लेटर के लिए मेरे पास ऑप्शन क्या होंगे? तो एन होंगे। कितने होंगे? एन होंगे। अब यहां n into n into n कितनी बार? आर बार। तो आंसर क्या हो जाएगा? N to the power r. क्या आंसर हो जाएगा? N to the power r. भाई एन का मल्टीप्लाई आर टाइम्स करोगे तो n to the power r ही तो हो जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, और समझ में आया है तो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। यदि किसी अलमारी पर एन खिलौने रखे हुए हैं, ठीक है भाई, तो उन्हें कितने तरीकों से व्यवस्थित किया जा सकता है यदि कोई दो निश्चित खिलौने हमेशा साथ रखे जाएं? चलो ये बात सही है। अब यहां क्वेश्चन अरेंज करने का हो गया, और अगर अरेंज करने का हो गया तो सिंपल सी बात है, यहां क्या लगेगा? Permutation लगेगा। और Permutation के लिए आपको मैं पहले पढ़ा चुका हूं, तो वो आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना पड़ेगा। अगर नहीं पढ़ा है तो मेरी सबसे पहली वाली वीडियो देख लो इसकी, ठीक है, जो Permutation and Combination के नाम से, क्लास वन के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, कंप्लीट probability Permutation Combination के नेम से, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है कि एन खिलौने, मैं एन खिलौने बाद में लेता हूं। मान के चलो मेरे पास एक खिलौना ये ए है, दूसरा खिलौना एम है, तीसरा खिलौना सी है, चौथा खिलौना मान के चलो मेरे पास डी है, ठीक है। अब यहां पर अगर मैं देखूं तो उसने बोला है कि कोई दो निश्चित खिलौने हमेशा एक साथ रखे जाएं, ठीक है। If two certain toys are always kept together, तो यहां पर कोई भी दो निश्चित खिलौने एक साथ होने चाहिए। अब मैं इनको अरेंज करना चाहता हूं कि भाई कैसे कैसे मैं अरेंज कर सकता हूं एक अलमारी के अंदर। चलो ठीक है, मान के चलो वो निश्चित दो खिलौने यही हैं, सी और डी। अब मैं इसे कितने तरीके से लिख सकता हूं भाई, तो इसे मैं रख सकता हूं, अगर ये दोनों एक साथ आएंगे तो ये जब भी चलेंगे एक ही साथ चलेंगे, मतलब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है। अब जब ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो ये दोनों भैया कभी अलग अलग नहीं होंगे। अब यहाँ मेरे पास टोटल खिलौने कितने बचे, एक दो तीन, तो मेरे पास तीन बचे, ठीक है। अब यहाँ तीन बचे क्योंकि ये दोनों खिलौनों ने एक ही खिलौने का सम्मान मतलब रूप ले लिया होगा। आप ये मान के चलो बस कि दोनों खिलौने एक ही साथ चलेंगे तो भैया उन दोनों को एक ही जगह पर बिठाना पड़ेगा आपको। तो जगह कितनी घेरेंगे आप, एक ये घेरेगा अपनी, ये दूसरी घेरेगा, और ये दोनों एक साथ घेरेंगे, ठीक है। तो स्थान मुझे तीन डिसाइड करने हैं। अब उन तीन स्थानों पर मैं इनको अरेंज करता हूं तो कितने तरीके से कर पाऊंगा, factorial तीन तरीके से कर पाऊंगा। लेकिन दिक्कत कहां आएगी, दिक्कत यहां आएगी कि कभी सी को आगे लिखोगे आप, कभी डी को आगे रख सकते हो, ये तो कर सकते हो ना आप, दोनों साथ रखिए आप सी और डी को, लेकिन ये जरूरी थोड़ा ही है कि नहीं भैया डी पहले आएगा और सी बाद में आएगा, या ऐसा बोला गया है कि नहीं सी पहले आएगा और डी बाद में आएगा, ऐसा भी तो नहीं बोला गया। तो आप इन दोनों को भी अरेंज करने के लिए स्वतंत्र हैं, मतलब डी को सी की जगह पर, सी को डी की जगह पर आगे पीछे अरेंज कर सकते हो। और जब अरेंज कर सकते हो तो इन्हें टोटल कितने तरीके से अरेंज करोगे भाई, तो factorial दो तरीके से अरेंज करोगे। कितने तरीके से अरेंज करोगे, तो factorial दो तरीके से अरेंज करोगे और इनको सॉल्व कर लो भैया, तो ये इंटू हो गया। तो इसका क्या मतलब है कि यहां पर तीन था तो अब ये दो होगा। अब मान के चलो मेरे पास एक और एग्जांपल लेता हूं मैं यहीं पर, क्योंकि इस क्वेश्चन को समझाने के लिए मुझे एग्जांपल की जरूरत है। अब मान के चलो ए, एम और बी और ये सी और डी थे, ठीक है। अब मुझे ये सी और डी फिर से साथ ही रखने हैं, तो यहां पर अब टोटल नंबर ऑफ वेज कितने बनेंगे, एक दो तीन चार, तो चार स्थान बनेंगे, तो factorial फोर, अरे हाँ या ना, और इनटू कितना भैया, तो ये factorial टू भैया, क्योंकि ये दोनों आपस में अरेंज होंगे तो factorial टू हो जाएगा। सेम इसकी तरह एक दो तीन चार, चार स्थानों का आपस में अरेंज करोगे आप तो factorial चार, लेकिन एक स्थान पर दो लोग बैठे हुए हैं उनको भी आपस में अरेंज करोगे तो factorial दो। तो ये तरीके बनेंगे टोटल। अब यहां से आप एक बात देखिएगा कि यहां नम टोटल खिलौने कितने थे, चार, यहां कितने factorial आया भाई, तीन factorial, मतलब एक factorial कम आया।
यहाँ टोटल खिलौने कितने थे भाई? तो पांच थे। अब यहाँ पांच थे तो यहाँ पर एक factorial कम आया, अरे हाँ या ना, तो पांच के केस में चार आ रहा है, चार के केस में तीन आ रहा है। अगर मैं छह खिलौने कर दूं तो सी और डी को सेम ही रखूंगा। एक और बढ़ा दूं, मान के चलो मैंने यहाँ पर एल बढ़ा दिया भाई, ठीक है। अब अगर एल बढ़ाता हूं मैं तो क्या देखेगा मुझे कि एक दो तीन चार पांच स्थान देखेंगे मुझे, तो factorial पांच आएगा और ये आपस में factorial दो बनाएंगे ही बनाएंगे। अब देखो उधर यहाँ टोटल खिलौने कितने हैं, एन खिलौने, ठीक है, एन खिलौने हैं तो मेरे पास स्थान कितने बनेंगे, एन माइनस वन बनेंगे। क्यों? क्योंकि एक स्थान पर कितने खिलौने बैठेंगे, एक साथ दो रखे जाएंगे, एक स्थान पर एक साथ दो रखे जाएंगे। बस आप उसको लेंगे तो अपनी अपनी जगह पूरी ही, लेकिन वो जब भी चलेंगे वो एक साथ चलेंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो कंडीशन चलेगी उनके लिए स्पेशल एक आपको स्थान अरेंज करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो टोटल मेरे पास खिलौने एन हैं, मैं उनमें से कितने खिलौनों को एन कर पाऊंगा भाई, तो एन माइनस वन खिलौनों को अरेंज कर पाऊंगा, ठीक है। तो एन माइनस वन खिलौनों को अरेंज कर पाऊंगा, और जो दो खिलौने विशेष वाले हैं वो हमेशा factorial टू बनाएंगे ही बनाएंगे, क्योंकि वो दोनों आपस में अरेंज हो सकते हैं दो बारी, ठीक है। तो मेरा आंसर क्या होगा, factorial एन माइनस वन होगा, ठीक है भाई, factorial एन माइनस वन होगा। और इनटू क्या होगा भाई, तो इनटू टू होगा, टू factorial कह लो या टू होगा, क्योंकि टू factorial का वैल्यू क्या होता है, दो ही होता है। दोबारा से समझो, चार खिलौने थे, चार खिलौनों में से स्थान कितने बने, मेरे पास तीन बने। पांच खिलौने थे, मेरे पास स्थान कितने बने, चार बने। मतलब मैं चार तरीके से उनको अरेंज कर सकता हूं, क्योंकि ये दोनों जब भी चलेंगे एक साथ चलेंगे। और इनटू दो भैया ये उन दोनों खिलौनों का है कि वो दोनों आपस में भी अपनी साइड चेंज कर सकते हैं, सी की जगह डी आ सकता है, डी की जगह सी आ सकता है। सेम इनटू दो यहां पर भी है। तो मेरे पास टोटल खिलौने एन, एन में से यहां चार की जगह तीन आया, वहां पांच की जगह चार आया, तो यहां एन की जगह पर एक कम करके आएगा एन माइनस वन। तो एन माइनस वन factorial ये टोटल वेज हो गए उनको अरेंज करने के। लेकिन इनटू दो कौन सा, इनटू दो बेटा उनका जो दो खिलौने एक साथ रखे जाएंगे उनका, ठीक है। तो वो भी तो आपस में अरेंज होंगे, तो सी इंटू डी, ठीक है, सी और डी दोनों के केस में आप दो तरीके से अरेंज कर सकते हो। तो आंसर क्या होगा भाई, factorial टू का वैल्यू कितना हो गया, टू हो गया, और क्या है भाई, factorial एन माइनस वन है और factorial एन माइनस वन है, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो दो खिलौने एन माइनस वन, ये टोटल वेज हो गए आपके उन दो खिलौनों को एक साथ रखने के। उम्मीद है कि ये अच्छा क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, क्योंकि ये वाकई अच्छा क्वेश्चन है, बेहतर क्वेश्चन है जो आपको समझ में आया होगा, मैं आपको अच्छे से समझा पाया हूँ, ठीक है। तो हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, और अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई, सेम कहता है कि अलमारी में एन खिलौने रखे हुए हैं तो उन्हें कितने तरीकों से व्यवस्थित किया जा सकता है यदि कोई दो निश्चित खिलौने हमेशा एक साथ ना रहें।
आप समझिएगा, ठीक है। मान के चलो कि मैं एन खिलौनों को अरेंज करता तो मेरे पास टोटल नंबर ऑफ वेज कितने होते भाई? तो टोटल नंबर ऑफ वेज होते उनको अरेंज करने के factorial एन कितने होते भाई? factorial एन होते उनको अरेंज करने के टोटल नंबर ऑफ वेज, ठीक है। अब दो खिलौने एक साथ रखने का केस जो अभी हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा है वो क्या होता भाई? तो वो होता टू और factorial एन माइनस वन, ठीक है, यही तो होता। तो जहां दो एक साथ आएंगे वो ये वाली कंडीशन हो गई, टोटल एन खिलौनों को अरेंज करने के कंडीशन ये हो गई, तो ये टोटल संभावनाएं हो गई, ये दो खिलौनों को एक साथ रखने वाली संभावनाएं हो गई। और मुझे क्या चाहिए कि दो निश्चित खिलौने हमेशा एक साथ ना रखे जाएं। Two certain toys are not always kept together, मतलब दो खिलौने एक साथ नहीं होने चाहिए, दो टॉयज जो हैं वो एक साथ टुगेदर नहीं अरेंज होने चाहिए। चलो भाई, तो अब नहीं होने चाहिए तो टोटल नंबर ऑफ वेज जो अरेंज करने के हैं उनमें से दो खिलौनों को एक साथ रखे वाले केस को क्या कर दो, माइनस कर दो भाई। अब इसको माइनस कर दो, अब इसको माइनस कर रहे हो तो आप सॉल्व करोगे तो ये टोटल नंबर ऑफ वेज कौन से हो गए कि जब दो खिलौने एक साथ ना हो, ठीक है, दो खिलौने एक साथ ना हो, ये वही तो कंडीशन हो गई। अरे हाँ या ना, अब हो गई तो अब इसको सॉल्व कर लो भाई। कैसे सॉल्व करोगे? तो तमीज के ही साथ सॉल्व करेंगे। factorial एन को ओपन करो क्योंकि factorial एन माइनस वन है यहाँ पर, तो factorial एन को मैं ओपन कर सकता हूँ n n minus one factorial, ठीक है, और माइनस कितना भाई, तो माइनस टू और एन माइनस वन factorial, ठीक है। अब इन दोनों से कॉमन ले लो, एन माइनस वन factorial, ठीक है, और यहाँ क्या बचा होगा एन, और यहाँ क्या बचा होगा टू, तो एन माइनस टू, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा एन माइनस टू, ठीक है, और ये होगा factorial के अंदर एन माइनस वन, ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा। क्लियर है? तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। भाई एन खिलौनों को अरेंज करना है तो factorial एन, पांच अक्षरों को अरेंज करना है तो factorial पांच, छह अक्षरों को अरेंज करना है तो factorial छह, सिंपल सी बात है, पर वो डिफरेंट होने चाहिए, अलग अलग होने चाहिए, और एन खिलौने तो जाहिर सी बात है कि वो अलग अलग ही होंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है, और ये भी अच्छा सॉल्यूशन था, सही तमीज के साथ था। यहाँ factorial को ओपन किया हमने, जो आपको अच्छे से दिमाग में बैठा होगा। तो उम्मीद है कि आप ऐसे क्वेश्चन कर सकते हैं। तो मैं चलता हूं अपने अगले क्वेश्चन पर, और हमारा अगला क्वेश्चन कहता है कि दस पुरस्कारों को सात व्यक्तियों में बांटने के कुल कितने तरीके हो सकते हैं। In how many ways can ten prizes be distributed among seven persons. चलो भाई कोई दिक्कत नहीं, मैं बोलता हूं कि पहले पुरस्कार को बांटने जाता हूं मैं, ठीक है।
तो मेरे पास ऑप्शन कितने हैं भाई? पुरस्कार तो दस हैं, लेकिन मेरे पास व्यक्ति कितने? सात। तो मैं पहले पुरस्कार को बांटने जाता हूं तो उन सात में से किसी को भी दे सकता हूं। तो मेरे पास ऑप्शन कितने हुए? फर्स्ट आपके प्राइज के लिए मेरे पास ऑप्शन कितने हुए भाई? तो सेवन हुए। अब मैं दूसरे पुरस्कार को देने जाता हूं तो भी मैं किसी को दे सकता हूं, क्योंकि यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं दे रखी है। तो आप दूसरे पुरस्कार को भी कितने लोगों को बांट सकते हो भाई? सात व्यक्तियों में से किसी को भी बांट सकते हो। तीसरे पुरस्कार को आप कितने लोगों को बांट सकते हो भाई? तो सात में से किसी भी व्यक्ति को बांट सकते हो, ठीक है, क्योंकि कोई कंडीशन नहीं दी, मतलब कोई भी व्यक्ति कितने भी पुरस्कार ले सकता है, कोई भी व्यक्ति कितने भी पुरस्कार ले सकता है, ठीक है, कुछ नहीं है भाई। तो यहां पर सात सात सात, अगले पुरस्कार के लिए फिर से सात, अगले पुरस्कार के लिए फिर से सात, और टोटल पुरस्कार कितने हैं? दस। तो ये सात बारी कितनी बार होगा भाई? दस बार होगा। अभी पिछला वाला क्वेश्चन था क्या, आर लेटर्स को एन लेटर बॉक्सेस में कितने तरीके से आप डाल सकते हो, पोस्ट कर सकते हो। तो ये वही क्वेश्चन तो है कि दस पुरस्कारों को सात व्यक्तियों में बांटना। तो आप ये कहोगे दस लेटर बॉक्स हैं और वो सॉरी दस लेटर्स हैं और सेवन लेटर बॉक्सेस हैं, ठीक है, तो मैं कैसे पोस्ट कर सकता हूं? तो पहले लेटर को मैं सात में से किसी में भी आ, पोस्ट कर सकता हूं, ऐसे ही तो पहले पुरस्कार को मैं सात व्यक्तियों में से किसी को भी बांट सकता हूं, दूसरे को भी मैं किसी को भी बांट सकता हूं, तीसरे को भी मैं किसी को भी बांट सकता हूं। तो दस के दस को मैं किसी को भी बांट सकता हूं। तो सेवन की पावर कितना आंसर आएगा भाई? टेन आएगा। तो आर लेटर्स वाला जो क्वेश्चन था एन लेटर बॉक्स में भी हमने पिछले थोड़े सी देर पहले पढ़ा था, उसी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन था, सेम टू सेम था, बस वहां एन और आर थे, यहां दस और सेवन आ गए। तो आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? Seven to the power ten. Clear है? तो चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर, और हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई? अब बोलता है दस पुरस्कारों को सात व्यक्तियों में ही बांटा जा सकता है, ठीक है भाई। तो आंसर सेवन की पावर टेन था ही तो पिछले क्वेश्चन में, जबकि एक व्यक्ति अधिकतम नौ पुरस्कार ले सकता है। ये आई ना बात, एक व्यक्ति अधिकतम नौ पुरस्कार ले सकता है, यहां पर बात आती है। वैसे टोटल वेज कितने बन रहे थे हमारे पिछले क्वेश्चन में? सेवन की पावर टेन बन रहे थे, तो ये तो समझाने की जरूरत है नहीं, ठीक है। अगर ये कंडीशन, ये नाइन पुरस्कार वाली कंडीशन को अगर मैं ऐसे हटा दूं तो आंसर फिर से क्या आएगा? सेवन की पावर टेन आएगा। लेकिन अब ध्यान से सुनिएगा, नौ पुरस्कार से ज्यादा नहीं ले सकता, मतलब वो दस नहीं ले सकता, वो दस पुरस्कार नहीं ले सकता है। कितने नहीं ले सकता है? दस पुरस्कार नहीं ले सकता है। अब क्या कर सकते हैं हम, देखो उधर, तो ये टोटल कंडीशन तो इतनी बनेगी। अब दस पुरस्कार हर व्यक्ति के पास जाने की कितनी संभावना है, क्योंकि जितनी संभावनाएं होंगी उनको माइनस कर दो भाई, इसमें से क्या माइनस कर दो, इसमें से माइनस कर दो कि दस पुरस्कार लेने की संभावना है, ठीक है। दस पुरस्कार एक व्यक्ति द्वारा एक व्यक्ति द्वारा लेने की संभावनाएं, इनको माइनस कर दो भाई, तो लेने की संभावना इसको माइनस कर देते हैं अब हम, ठीक है। तो total seven to the power ten था, ये तो हो गई भाई, टोटल तरीके बन गए, कोई कंडीशन ना हो तब। कंडीशन है अधिकतम नौ ले सकता है, तो भाई कौन सी माइनस करनी होगी मुझे, एक चलेगा मेरे लिए भाई, किसी को एक मिला हो चलेगा, किसी को दो मिले हो चलेगा, किसी को तीन मिले हो चलेगा, किसी को चार मिले हो चलेगा, पांच मिले हो चलेगा, छह मिले हो चलेगा, सात मिले हो चलेगा, आठ मिले हो तो भी चलेगा, लेकिन नौ मिले हो तो भी चलेगा, लेकिन दस वाला नहीं चलेगा। तो पहले बंदे को सात सॉरी दस के दस पुरस्कार मिल सकते हैं, एक कंडीशन हो गई। दूसरे बंदे को भी दस के दस मिल सकते हैं, दो कंडीशन हो गई। तीसरे बंदे को भी दस के दस मिल सकते हैं, तीन कंडीशन हो गई। चौथे बंदे को भी दस के दस मिल सकते हैं, चार कंडीशन हो गई। पांचवें बंदे को दस के दस मिल सकते हैं, पांच कंडीशन हो गई। छठवें व्यक्ति को दस के दस मिल सकते हैं, छह कंडीशन हो गई। सातवें व्यक्ति को दस के दस मिल सकते हैं, सात कंडीशन हो गई। ठीक है, इससे ज्यादा तो नहीं है। दस पुरस्कार मिलने की कंडीशन एक व्यक्ति को, ये कितनी कंडीशन हो रही है, सात। तो भैया इसमें से सिर्फ सात को माइनस कर दो, किसको माइनस कर दो, सात को। तो आंसर क्या हो जाएगा, seven to the power ten और माइनस सेवन, ये आपका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्लियर है? क्या करना है आपको कि seven to the power ten total ways हो गए, माइनस सेवन कैसे कर रहे हैं कि जितनी बार दस पुरस्कार मिलने की संभावनाएं होंगी उनको माइनस कर दो, क्योंकि सारी संभावनाएं चलेंगी, सिर्फ एक दस वाली नहीं चलेगी। ठीक है, तो क्योंकि नौ पुरस्कार ले सकता है तो दस ही तो नहीं ले सकता वो, तो दस वाली संभावना को माइनस कर दो, और माइनस कर दिया भाई, वो कितनी संभावनाएं बन सकती थी, सात लोगों पर बन सकती थी। पहले को मिल सकता था तो दूसरे को मिल सकते थे दस, तीसरे को मिल सकते थे, सातों में से किसी को भी मिल सकते थे। तो टोटल संभावनाएं कितनी बन रही थी, सात बन रही थी। क्लियर है? उम्मीद है कि ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, ये सॉल्यूशन समझ में आया होगा, और अगर आ गया है तो चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। अब ये क्या बोलता है भाई, ए से बी तक जाने के लिए पांच रास्ते हैं, बहुत अच्छे, एवं बी से सी तक जाने के लिए तीन रास्ते हैं, बहुत अच्छे, सी से डी तक जाने के लिए चार रास्ते हैं भाई, बहुत अच्छे। ठीक है, अधिकतम कितने रास्ते होंगे ए से डी तक पहुंचने के लिए? भाई ए से डी तक पहुंचना है। अब देखो सर, यहां ए रहा, ठीक है, अब ए से कहां जाना है मुझे, बी, और ए से बी तक जाने के लिए मेरे पास पांच रास्ते हैं। कितने रास्ते हैं, पांच। ठीक है, अब बी से सी तक जाने के लिए मेरे पास कितने रास्ते हैं भाई, तीन रास्ते हैं, तो ये बी से सी पर पहुंच गया मैं। और सी से डी तक जाने के लिए मेरे पास चार रास्ते हैं। ठीक है भाई, अब मैं डी पे पहुंच गया। कहां पहुंच गया, डी पर पहुंच गया, ये चार रास्ते हो गए। अब टोटल नंबर ऑफ, आपको टोटल रास्ते चाहिए है ना, कितने रास्ते से आप पहुंच सकते हो। अब मुझे एक बात बताओ, मैं इसके साथ जाता हूं, ठीक है, मैं इसी से चुनाव करता हूं बस। अब मैं इसके साथ जाता हूं तो मेरे पास कुल संभावनाएं कितनी बन रही हैं कि भाई मैं इसके साथ फिर इनमें से चारों में से किसी एक का चयन कर सकता हूं, फिर मैं इसके साथ इन चारों में से कोई एक चयन कर सकता हूँ, फिर मैं इसके साथ इन चारों में से कोई भी चयन कर सकता हूँ। तो टोटल बारह तरीके बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं? इस रास्ते से जाने पर मुझे टोटल बारह तरीके मिल रहे हैं। सेम यहाँ से इस रास्ते से भी मुझे कितने मिलेंगे? बारह मिलेंगे। इस वाले से भी कितने मिलेंगे? बारह मिलेंगे। इससे भी कितने मिलेंगे? बारह मिलेंगे। दूसरी बात, आपको कुछ नहीं करना भाई कि टोटल संभावनाएं ए से बी तक पहुंचने के पांच हो गए, बी से सी तक जाने के तीन हो गए, ठीक है। तो मेरे पास टोटल कितने तरीके हो गए? पंद्रह हो गए भाई, क्योंकि मैं इनमें से किसी एक को लेके इन तीनों का चुनाव कर सकता हूं। दूसरी बात, मैं इसमें से किसी एक को लेके इन तीनों का चुनाव कर सकता हूं। इसमें से तो पांचों के पांचों तीन तीन का चुनाव कर सकते हैं, तो टोटल संभावनाएं पांच इंटू तीन पंद्रह हो गई, ठीक है। अब वो पंद्रह संभावनाएं कितनों का चुनाव कर सकती हैं? चार का कर सकती हैं, कोई से भी चार का कर सकती हैं। तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ वेज कितने बनेंगे? पांच इंटू तीन पंद्रह इंटू चार साठ। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो टोटल कितने रास्ते होंगे भाई ए से डी तक पहुंचने के लिए? तो साठ रास्ते होंगे। तो साठ तरीके से आप जा सकते हो ए से डी तक। क्लियर है? उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और ये क्लास भी आपको अच्छे से समझ में आई होगी, ये सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर ये सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए हैं तो अपना काम कर दीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कर दीजिएगा। और आगे अभी ये permutation एंड कॉम्बिनेशन खत्म नहीं हुआ है, अभी हम permutation एंड कॉम्बिनेशन के और सवाल लेकर आएंगे जिससे probability में आपको कोई परेशानी नहीं हो। अभी बहुत सारे टाइप कराने मुझे permutation एंड कॉम्बिनेशन के, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सभी टाइप्स खत्म करने के बाद ही हम probability स्टार्ट करेंगे। तो मिलेंगे आपसे हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।